नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की कामना मैं ईश्वर से करता हूं। देखिए, मेरा कल का वीडियो चार स्मॉल PSU Banks के विषय में था और वो चार बैंक्स थे PNB, Punjab National Bank, UCO Bank, Indian Overseas Bank और यूनियन बैंक। इन सबों में मैंने बताया था कि स्विंग ट्रेडिंग का एक अभूतपूर्व अपॉर्चुनिटी एग्जिस्ट कर रहा है। ये मैंने कल ही वीडियो बनाया और आज जो इनका परफॉर्मेंस है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, कितना जबरदस्त मूव इन चारों बैंक्स में था। मैं जो एनालिसिस करता हूं वो किसी गेस के बेस पर नहीं करता हूं। मैंने जब कल वीडियो बनाया था उसको जाकर देखिएगा, उसमें मैंने बताया था कि ये क्यों बढ़ेंगे, तो आप उसको जरूर देखिए उस वीडियो को, तब आपको पता चलेगा कि मैं किस तरह से अपने सभी श्रोताओं दर्शकों के लिए कितनी मेहनत से ये वीडियोस बनाता हूं और कैसे डाटा कलेक्ट करता हूं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से ये भी आग्रह करना चाहूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रजनों परिवारजनों के साथ शेयर करिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए। मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा कि कितना बड़ा मूव इन चारों बैंक्स में आज ही आया है और अभी भी कितना पोटेंशियल अपसाइड इसमें बचता है। तो मैं आपको लेकर चलता हूं एक स्लाइड पर जो कि मैंने आपके लिए बना रखा है। इसका जो टॉपिक है, जो ऊपर में टाइटल मैंने दिया है, great opportunity for swing trading in PSU banks in short term, one month to three month. ये जो वन मंथ टू थ्री मंथ का टारगेट मैंने दिया है ये कंजर्वेटिव टारगेट है। मार्केट अगर पीक पर हो तो उसके गिरने की संभावना उतनी ही होती है और आज भी कितना जबरदस्त फॉल था मार्केट में, ये आपने देखा, लगभग 1.5% मार्केट डाउन था, लेकिन उस फॉल के बावजूद अगर इन चारों बैंक्स का जो कल मैंने रिकमेंड किया था उस वीडियो को अवश्य देखिएगा, इन चारों बैंक्स का जो अद्भुत परफॉर्मेंस था वो मैं आपको आज दिखाऊंगा। ये देखिए इस स्लाइड में पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक, इसका सीएमपी कल थर्टी रुपीज था और आज इसने हाई बनाया 32.5 का। जो परसेंटेज इंक्रीज था इसमें वो सेवन परसेंट के आसपास था हाई पे, मैं ये हाई पे बता रहा हूं। बाद में जब मार्केट गिरा तो ये फिर नीचे भी आया, लेकिन अगर आपने इसको पहले खरीदा होता तो सेवन परसेंट का मूव तो आज ही आपको मिल गया होता। इसी तरह जो इसका टारगेट मैं आपको बता दूं, टारगेट इसका 38 है और आज ये गिरकर ऑलमोस्ट 31.5 के आसपास आ गया था। तो अभी भी पोटेंशियल अपसाइड इसमें काफी बरकरार है और ये पोटेंशियल अपसाइड है 25%। यूको बैंक में देखिए, यूको बैंक का सीएमपी कल 12 के आसपास था और आज इसने हाई बनाया है 12.70, परसेंटेज इंक्रीज एट हाई ये 5% है, ये देख रहे हैं 5%, और टारगेट जो है इसका वो एटीन रुपीज है। तो अभी भी पोटेंशियल अपसाइड इसमें लगभग लगभग 50% या थोड़ा कम, आप 50% मैंने लिखा है, आप चाहें तो इसको 45% भी लिख लें।
आईओबी इंडियन ओवरसीज बैंक की बात कर लेते हैं। सीएमपी ऑन 24 11 20 मतलब कल ये था टेन रुपीज फिफ्टी पैसे और आज जो इसने हाई बनाया है वो था 12.25 और परसेंटेज इंक्रीज रफली 16 परसेंट के आसपास था। टारगेट अभी बहुत शॉर्ट टर्म में इसका टारगेट फोर्टीन रुपीज है, ये अधिक भी हो सकता है, लेकिन बहुत शॉर्ट टर्म में भी आपको ये पोटेंशियल अपसाइड दे सकता है कितना? 25 परसेंट। यूनियन बैंक की बात करते हैं, इसका सीएमपी कल, सीएमपी मतलब करंट मार्केट प्राइस, तो इसका सीएमपी कल जो था वो 25.70 था। हाई आज इसने बनाया है 27.70 का और लगभग 12 परसेंट उछला था आज अपने कल के प्राइस से। जो आज का इसका हाई था वो लगभग 12 परसेंट अप था। टारगेट इसका 33 है और पोटेंशियल अपसाइड अभी भी इसमें 25 परसेंट के आसपास बचा हुआ है। तो आपने देखा कि इन चारों बैंक्स ने कितना कमाल करके दिखाया, जिन्हें कल ही मैंने आप लोगों के लिए रिकमेंड किया था। मैंने उसमें पूरे लॉजिक के साथ, पूरा इन डेप्थ एनालिसिस के साथ बताया था कि इन बैंकों की कितनी दुर्दशा हुई है और अब ये क्यों एक बड़े मूव के लिए तैयार है। तो आपने इन चार बैंक्स को देखा। इसके अलावा मैं आपसे एक और स्टॉक की बात करना चाहूंगा आज। उस स्टॉक को मैंने अभी इसी महीने नाइन्थ नवंबर 2020 को आप लोगों के लिए रिकमेंड किया था और उस स्टॉक का नाम मैं लिख रहा हूं Geojit Finances. अब Geojit Finance मैंने करीब करीब फोर्टी रुपीज पे आप लोगों को कहा था, रिकमेंड किया था और उसके टारगेट्स वगैरह भी बताए थे और मैंने बताया था कि क्यों एक बड़े अपमूव के लिए तैयार है। देखिए, ये अभी चुपचाप बैठा हुआ है, या तो ऑपरेटर्स इसमें बैठे हुए हैं, चुपचाप बैठा है और इसका प्राइस अभी और नीचे भी आ रहा है। मैंने Geojit Finances में आपको दो सपोर्ट लेवल्स बताए थे, एक 38 का और एक 35 का। इसको 38 पर और 35 पर चला जाए तो और भी इसको एक्यूमुलेट करिए, क्योंकि अचानक एक दिन ये बहुत बड़ा मूव देगा। एक दिन में या कंटिन्यूअस ट्रेडिंग सेशंस में जब एक बार मोमेंटम इसमें आएगा तो एक बड़ा मूव देगा, क्योंकि क्योंकि इसका जो रिजल्ट था इस बार वो काफ़ी अच्छा था और मैंने कुछ उसमें और भी डाटा दिखाया था आपको कि किस तरह से पिछले कुछ क्वार्टर्स में इसने कितना अच्छा परफॉर्मेंस देना शुरू किया है। अगर आप 35, 38 के आसपास एक्यूमुलेट करते हैं, मेरा पूरा विश्वास है कि इसका जो नेक्स्ट टारगेट होगा, जो नेक्स्ट अपसाइड आपको मिलने वाला है, ये है लगभग फिफ्टी रुपीज के आसपास। तो यहां से अगर कैलकुलेट करें कि ये कितना बड़ा अपसाइड हो सकता है, तो ये रफली 25 टू 30 परसेंट के आसपास का अपसाइड आपको बहुत शॉर्ट टर्म में दे सकता है। अभी मार्केट गिरे तो इसको और एक्यूमुलेट करिए। और जिस तरह से मैंने पहले और भी कई सारे stocks रिकमेंड किए और उन्होंने बहुत शॉर्ट टर्म में बड़े-बड़े टारगेट्स को अचीव किया। ऑसम इंटरप्राइज 45 परसेंट अप था सिर्फ़ चार या पाँच ट्रेडिंग सेशंस में जब मैंने इसको एक नवंबर को रिकमेंड किया था। उसी तरह डिविस लैब ने एक ही दिन में अपना टारगेट अचीव कर लिया था। एसबीआई लाइफ ने भी लगभग छः सात परसेंट का मूव बहुत जल्दी तीन चार ट्रेडिंग सेशंस में ही दिया था। मैन इंडस्ट्रीज़ ने लगभग तेरह परसेंट का मूव दिया था within three four days of recommendation by me. तो आप देख रहे हैं कि अगर मेरे stocks पर आप विश्वास करके चलेंगे, मेरे इनडेप्थ एनालिसिस को सुनेंगे, क्योंकि मेरे एनालिसिस में सिर्फ़ गेस नहीं होता, पूरे लॉजिक के साथ मैं बताता हूँ। तो इसी तरह Geojit Finance मेरा स्ट्रांग ओपिनियन है कि आने वाले एक महीने के अंदर भले ही मार्केट का उतार चढ़ाव चलता रहे, लेकिन अगर बहुत बड़ा क्रैश हुआ तो गारंटी तो किसी बात की नहीं है, मैं गारंटी नहीं लेता हूँ किसी बात की। लेकिन मार्केट के डायरेक्शन को देखकर मैं ये बोल सकता हूँ कि रफली वन टू थ्री मंथ में, ये भी एक कंजर्वेटिव टारगेट आपको दे रहा हूँ वन टू थ्री मंथ, ऐसा नहीं है बहुत जल्दी ये टारगेट अचीव हो जाए। Geojit Finance आपको शॉर्ट टर्म में लगभग 25 टू 30 परसेंट का गेन दे सकता है। तो इस पर नज़र बनाए रखिए। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने सभी मित्रों से कहिए कि हमारे चैनल को प्यार दें। और क्योंकि इसमें बेनिफिट सभी का है, आप देख रहे हैं मेरे stocks किस कदर परफॉर्म कर रहे हैं। मैं आपको जल्दी ही वीडियो बनाकर फिर इन चार बैंक्स के बारे में बताऊंगा कि किस तरह टारगेट अचीव होता है। अगले 10 से 15 दिनों में ही ऐसा संभव हो सकता है। और मिलता हूं आप लोगों से कल फिर एक बड़े दमदार स्टॉक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।